मत्यप्रदेश में उप्चनाव का प्रचार अपने उफान पर है। ऐसे में ग्वालियर चंबल अचल की ग्वालियर पूर विधानसभा सीट से बीजेपी प्रत्याशी मुन्नालाल गोयल डो टो डो प्रचार कर रहे हैं। इसी कड़ी में आज IBC 24 ने मुन्नालाल गोयल के प्रचार अभियान में पहुँची। वहीं मुन्नालाल गोयल का कहना है कि उनका लक्ष हर दिन 500-600 घरों तक पहुँचने का होता है। इसके लिए वो सुभा से देर रात कैमपेनिंग करते हैं। मुन्नालाल गोयल विधासभ एक बार फिर देगे। बता दे कि मुन्नालाल गोयल के सामने प्रतिदुवन्धी के रूप में कॉंग्रस के सतीज सिकरवार है। सतीज सिकरवार 2018 के चुनाव में बीजेपी के प्रत्याशी थे। लेकिन कॉंग्रस के प्रत्याशी रहे मुन्नालाल गोयल से हार गए थे। जंदा काम चाहती है भारदी जंदा पार्टी ने मुत्रम मुत्रम तरही सब्सक्राइब कर रही है और जो काम करेगा निश्रत जंदा उसके साथ खड़ी होगी है विजिन देखते यह बगाचंश नहीं होता है तो बाई एलेक्शन में तमाम मुद्दे होते हैं तमाम चुनाव कि एंपने दिया कि इस चुनाव जंदल रही है कि यह कैसे दिंचलिया कैसी रहती है सुबह कैसे उठते हैं शाम कैसी होती है क्या रहता है के मैं सुबह आठ बही निकल जाता हूं और रात को दूबही बापश आता हूं